वैसे तो दुनिया बरे में कई जील हैं मोजूद है जो अपनी खुबसूर्ती से लोगों को हहरान कर देती है और जिनकी खुबसूर्ती को देखकर अरको दंग रहे जाता है लेकिन आज हम आपको एक ऐसी जील के बारे में बताने जा रहे हैं इसे अजीब और गरीब जील कहें तो गलत नहीं होगा हम आपको एक ऐसी जील के बारे में बताएंगे जिसके अंदर पूरा का पूरा जंगल बसा हुआ है और यह जील दुनिया की सबसे जीबो गरीब जीलों में से एक है दरसल इस जील के अंदर पूरा का पूरा एक जंगल बसा हुआ है यह देखने पर ऐसा लगता है जैसे पेड़ पानी के उपपर उगे हुए हो और वो भी उल्टे जी यहां इसके अंदर जो पेड़ है उन्हें देखने पर ऐसा लगता है जैसे की उल्टे पेड़ पानी में उगे हुए हो तो फ्रेंड्स वीडियो को पूरा जरूर देखना वीडियो को जड़ा सब इसकिप मत करना और हाँ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना चलिए वीडियो शुरू करते हैं यह अजीब और गरीब जील कजाकिस्तान मिश्तित है और मैं आपको बता दू कि जील का नाम लेक कैंडी है इस जील में अजीब तरह से लकड़ी के खंबे निकले हुए है जो देखने में काफी अजीब लगते हैं असल में पेड़ों के कुछ इससे हैं जिनका बाकी का इस पानी से भर गया और इसी के साथ साथ यहां मौजूद जंगल भी पानी में डूब गया कुछ इस तरह से इस अनोकी और अजीब गरीब जील का निर्मान हुआ समुद्र तरल से लगबग 2,000 मीटर उपर इस्तित इस जील का पानी काफी ठंडा है और यह ठंडा पानी पेड़ों के लिए किसी रेफरेजर्टर के तरह काम करता है यह जीब गरीब जील कजाकिस्तान के सबसे बड़े शहर अलमाटी से 280 किलोमेटर की दूरी पर इस्तित ह लेक केंडी कजाकिस्तान के प्रमुग परेटर निस्तरलों में से एक है यह बारी संक्या में लोग गूमने के लिए आते हैं सर्दियों के मौसम में जील का पानी जम जाता है तो काफी सुन्दर लगता है सर्दियों में जील आईस डाइविंग और मचली पकड़ने के तो यह था इस अजीब और गरिब जील का पूरा रहस से आई होप ये वीडियो आपको पसंद जरूर आई होगी तो वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताना वीडियो को जाज़ादर लाइक करना शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत बूलन थांक्स पर वाचिं दिस वीडियो